नमस्कार दोस्तें इस वीडियो में हम सीखेंगे कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है आईए उसके पहले देखते हैं कुछ प्रयोग जब ही एक पानी से भरे ग्लास में हम कोई छड़ी नुमा चीज डालते हैं तो बाहर से देखने पर वो हमें तिर्ची दिखाई दोती है या फिर एक पानी से भरे ग्लास में रखा हुआ सिक्का जो की उसकी तली में होता है जब हम उसे बाहर से देखते हैं तो वो अपनी स्थिती से उपर उठा हुआ प्रतीत होता है या फिर एक मचली मारने वाले को मचली अपनी खुद की स्थिती से उपर उठी वी प्रतिती है और मचली मारने वाले को ये समझना परता है कि मचली की वास्तविक स्थिती क्या होगी तो ये सब प्रयोग जो हमने अभी यहां देखे ये हमें क्या बतलाता है यह हमें प्रकाश के एक बहुत ही महत्वपूल चरित्र से अगत कराता है और यह चरित्र है प्रकाश का अपवर्तन आईए सीखने की कोसिस करते हैं कि यह प्रकाश का अपवर्तन होता कैसे है इसे सीखने के लिए आईए सबसे पहले देखते हैं कि कांच के आयताकार स्लैब से अपवर्तन कैसे होता है इस चित्र में यह जो बीच में आपको वस्तु दिख रही है यह कांच का एक आयताकार स्लैब है और यह जो किरने यह जो किरने आ रही है यह लेजर किरने हैं जो इस कांच के आयताकार स्लैब के ऊपर आप्तित हो रही है हम देख सकते हैं कि जब भी ये लेजर पकाश की किरन इस आजटाकार स्लैब पर आप्तित हुई तो ये अपनी रेखा से अपनी वास्तविक सीधी जाते हुई रेखा से विचलित हो गई है विचलित को करके और जब यह बाहर निकलने लगी तो यह फिर से जिस रेखा में इसे सीवी रेखा में गमन करना चाहिए था उस रेखा में गमन ना करते हुए यह फिर से एक विचलित जिसा में गमन करें तो इस प्रयोक से हम समझ सकते हैं कि प्रकाश की का चरिद्र अलग- अलग माध्यमों में जैसे यहां पे यह माध्यम है वायू अर्थात हवा और यह माध्यम है कांच, अलग-अलग माध्यमों में प्रकाश का जो चरित्र होता है वो बदलने लगता है, आइए इसे और अच्छे तईके से सीखने की कोशिश करते हूं, आइए एक कांच का आयता का स्लैब लेते हैं इस स्लैब के चारो तरफ वायू है अर्थार्ट हमें यहाँ पर दो अलग-अलग माध्यन में रहा है दो अलग-अलग माध्यन कहने का मतलब यह माध्यन है काच और एक और माध्यन है वायू जो की इसके चारो तरफ फैला हुआ है एक प्रकाश की कियन जो की इस काच के आयताकार स्लैब के ऊपर आपतित हो रही है उस आपतन विंदू पर ये आपतन विंदू और उस आपतित किरन के वहां हम एक अविलंब बनाते हैं यह अविलंब हमेशा इस काच के आयताकार स्लैब से 90 डिगरी अर्थात 90 डिगरी का कौन बनाता है ऐसा मान लेते हैं कि आपतित होने के बाद ये प्रकाश के किरन उस काच के माधिन के अंदर चली जाती है और मुर जाती है हम यह आगे देखेंगे कि यह किरन का मुरना कैसे निर्भर करता है किस बात पर निर्भर करता है हम यह आगे देखेंगे पर इस चित्र में हम यह समझने की कोशिश कर रहे हैं कि यह जब अंदर मुर जाती है तब क्या होता है अंदर मुरने के बाद इस बाहर निकलने के बिंदू पर अर्थात फिर से इस काच माध्यम और वायू इन दो माध्यमों के बीच में का जो एक बिंदू है बीच का जो बिंदू है उस बिंदू पर फिर से हम एक अभिलंब लेते हैं और यह अभिलंब फिर से 90 दिगरी का कोन बनाता है जैसे कि यह अभिलंब बना रहा था यह दोनों अभिलंब बहुत ही महत्वकून है दोस्तोर और यह आखरी प्रकाश की किरन जो बाहर निकल गई और यह फिर से एक अलग कोन के साथ बाहर निकल गई है ऐसा मानते हैं कि यह जो प्रकाश का मुर्ना है यह एक निर्धारिक नियम के तहत होता है जो की हम आगे सीखेंगे इस किरन को कहते हैं आपतित किरन जो किरन काच के अंदर है उसको कहते हैं अपवर्तित किरन और जो किरन बाहर निकल गई उसको कहते हैं निर्धत किरन आईए अब सीखने की कोशिश करते हैं कि जो प्रकाश का मुरना है स्लैब के अंदर और फिर स्लैब से निकलते वक्त वो कैसे निर्धार दिया जाता है तो मैं यहाँ एक काच का आयता कार स्लैब बनाने की कोशिश करता हूँ यह काच का आयता कार स्लैब है एक खिरन प्रकाश की किरन जो इस पर आप्तित हो रही है तो हम यहाँ एक अविलम्ब बनाते हैं मान लिया कि यह प्रकाश की आप्तित किरन इस अविलम्ब के साथ आई एंगल बना रही है आई आप्तित कोन बना रही है जब भी कोई प्रकाश की किरन विरल माध्यम से सधन माध्यम ना है विरल माध्यम अर्थात जैसे वायू और सधन माध्यम जैसे कांच वायू और कांच इसका एक माध्य जो मैं कह रहा हूं विरल माध्यम और सधन माध्यम यहां हम आगे देखने हैं कैसे इन्रधारित होता है कि कौन viral माध्यम है कौन सबूमागर है एक सामानमिस से दिमाद के लिए viral माध्यम और सबूमत माध्यम समचना बहुत आसान है आप सीज को समझ रहे होंगे कि वायू एक viral माध्यम है इसका जो घंड़्त है वो कांच के घनत्य से कम है इसलिए हम इसे विरल माध्यम पहरा है है और कांच को सधन माध्यम कर रहा है खेर आगे देखते हैं दोश्टे जब यह करकाश की किरन इस कांच के स्लैप पर पर पड़ रही है तो यह आई एंगल बनाती है तो अपवर्तन की नियमों की अनुसार जब भी प्रकास की किरन एक विरल माध्यम से सधन माध्यम में आती है तो वह अभी लंव की ओर मुर जाती है अभी लंव की ओर मुरने का मतलब है कि इस किरन को ऐसा सीधा जाना चाहिए था क्यूं कि काकाष की किरन हमेंसास सरल रेखामें गमन करते है? पर यह सीधी नहीं जाएगी क्यूं? क्यूंकि अपवर्तम के नियमों के अनुचार जब भी कोई काकाष की किरन विरल माध्यम से सगन माध्यम में आती है तो वह अभिलंब की ओर मुर जाती है और अविलम्ब कहा है दोस्तों अविलम्ब यह यह हम यह जो हम यह आं से अविलम्ब की ओर मुर जा 멋있 analog की ओर मुरगे आपनी CD में गंजा कि अभी अभी हमने देखा कि Fyr French MHz माध्यम पर हमें एक और अविलम्ब बनाने की ज़ए जहां से वॐ भाहर निकल दूने की खोशित कर तो ये एक और अभिलंब है अपरवर्तन का नियम यह भी बतला रहता है हमें दोस्तों कि जब भी कोई प्रकाश्त की किरन सगन माध्यन से विरल माध्यन नहीं तो वह अभिलंब से दूर हो जाएगी तो वास्तों में इस प्रकाश्त की किरन को अपनी सीधी सरल लेखा में ऐसा गमन करना चाहिएगी पर यह अभी अभिलंब से दूर हो जाएगी ऐसे यह कौन जो अपवर्तित किरन और अभिलंब के बीच बन रहा है यहाँ पर इसे हम स्माल आर से दिखा सकते हैं और यह कौन जो अपवर्तित किरन और अभिलंब के बीच यहाँ पर बन रहा है उसे हम आई डेश से दिखा सकते हैं क्योंकि इस सतह के लिए वह अपतित कौन के रूप में काम कर रहा है और यह कौन जो अविलम और निर्गत किरन के वीच बन रहा है उसे हम आरडस्च दिखा सकते हैं तो इस तरह से हमने हर कौन को एक नाम देट लिया है दोस्तों एक और बात जो ध्यान देने लायक है दोस्तों वो ये कि आप्तित किरन और थाथ ये आप्तित किरन को अगर हम आगे बढ़ाएं इस तरह से और यह निर्गत किरन को भी आगे बढ़ाएं तो हमें पदा चलेगा कि ये दोनों एक दूसरे के समनांतर हों यह आप्तित किरन और निर्गत किरन हमेशा एक दूसरे के समनांतर भी बने चाहिए आईए अब एक प्रकाश के अपवर्तन के नियम को समझने की कोशिश करते हैं इस नियम का नाम है स्नेल के अपवर्तन का नियम यह कहता है कि आपतन कोन की जया आपतन कोन अर्थात आई यहाँ और अपवर्तित कोश और अपवर्तन का कोश अर्थात यह आई इन दोनों की जया मैं यहाँ इसको लिखता हूँ आपतन कोन की जया अर्थात साइन आई एवं अपवर्तन कोन की जया अर्थात साइन आई इनका अनुपात हमेशा एक स्थिरांक होता है इस स्थिरांक अर्थात कॉंस्टन यह हमेशा एक कॉंस्टन बताए तो इस कॉंस्टन कोहीं हम लोग अपवर्तनांग के नाम से जानते हैं यह अपवर्तनांग यह बहुत ही महतवपूल समझने की चीज है दोस्तों जिजह हम आगे देखेंगे तो इस नियम को आपतन कोन की जया एवं अपवरतन कोन की जया कि स्थिरांक होगी इस नियम को हम लोग स्नेल के अपवरतन का नियम कहते हैं आईए अब एक बहुत ही महतोपून बात समझने की कोशिश करते हैं जिसका नाम है अपवरतनानक अपवर्णनांग एक बहुत ही महतोपून बहुती की राशी हद्य उत्त। आइए इसे समझने की कोश़िश करते हैं यह माध्यम इसे हम यहां माध्यम एक मान गया हैं और काच को माध्यम 2 अपवर्णनांग को हम मु से लिखेंगो तो अगर हमने ऐसा लिखा μ1,2 जिसका मतलब हुआ कि माध्यम 2 में प्रकास की चाल बटे माध्यम 1 में प्रकास की चाल और यह जो राशी हमें मिलेगी यह हमें बतलाएगा कि माध्यम 1 का अपवर्तनांक दो के सापेक्ष उतना है तो यह एक सापेक्ष अपवर्तनांक है अगर माध्यम 1 वायू है और हमने ऐसा लिखा इसका मतलब है कि प्रकास की चाल माध्यम 1 में बटे प्रकास की चाल माध्यम 2 में और हम सबको पता है कि वायू में प्रकास की चाल C होती है जो की बराबर होता है तीन गुमें 10 प्रकावर 8 मीटर पर सेक्ष तो यह सी हमें पता है दोस्तों तो C वाय भी भी अठाद प्रकास की चाल उस माध्यम में तो यह जो राशी है हमें अपवर्तनांक देगा माध्यम 2 का और एक के सापिक्ष पर चुकि यहाँ एक हमने वायू को माना है तो इसे हम कह सकते हैं कि यह एक सापिक्ष अपवर्तनांक नहीं है बल्कि यह एक Absolute अपवर्तनांक है Absolute अपवर्तनांक को हम लोग निर्पेट्ष अपवर्तनांक को ही कहते हैं तो अगर यह एक माध्यम वायू है तो हम इसे निर्पेट्ष अपवर्तनांक कह सकते हैं पर अगर यह वायू ना होकर कुछ और माध्यम हो जैसे जल या फिर कुछ भे तो हम उसे निर्पेच अपवर्तनांग नहीं कह सकते बल्कि हमें सापेच अपवर्तनांग लेना होगा तो आखिरकार यह अपवर्तनांग इतना महत्वपून क्यूं है क्योंकि यह हमें बतलाता है कि उस माध्यम में प्रकाश की चाल जादा है या कम है आईए किसे और गहराई में देखी मान लीजे कि वायू ने प्रकाश की चाल सी जो कि मैंने यहां लिखा है तीन गुले दस पर पावर आठ मीटर पर सेकंड है और प्रकाश की किरम वायू से काँच में आ रही है तो काँच का अपवर्त नाम काँच का अपवर्त नाम हमेशा ही एक से ज़्यादा होगा क्यों कि काँच के अंदर प्रकाश की किरन की चाल हमेशा 3 गुले 10 पर पावर 8 मीटर पर सेकंड से कम होगी प्रकाश का जो मैक्सिमूम चाल होती है जो सबसे ज़्यादा चाल हो सकती है वो हो सकती है 3 गुले 10 के पावर 8 मीटर पर सेकंड तो काँच के अंदर इसकी चाल सी के वैद्यू से सी के माप से हमेशा कम होगी जिस कारण से अपवर्त नाम जो है वो हमेशा ज़्यादा होगा काँच का तो कभी भी अगर दो सापेक्ष चीजे हैं जैसे कि यहां और क्या हो सकता है आयो देखते हैं एक माध्यम यह काँच हो सकता है और दूसरा माध्यम चल हो सकता है तो अगर आपको पता है कि एक दो इसको माल लगते हैं तो म्यू वन टू इस इक्वल डू विलोस इस इक्वल दू चाल प्रकाश की माध्यम दो में बटे चाल प्रकाश की माध्यम एक में तो यह अगर हमें चाल पता है तो हमें एक सापे अपवर्तनांग की राश्वी दी गई है जैसा कि वायू का अपवर्तनांग लगभग लगभग एक के बराबर है तो इसे हम एक ही मान लेखते हैं वर्ष का अप्रवर्तनांद, एक बिसमलोकी ने, उसी तरफ हम यहां दूसरी माध्यमों के अप्रवर्तनांद भी देख सकते हैं। पर गौर्फ करने वाली बात यह है कि हर अप्रवर्तनांद एक से ज्यादा द्रभ्यमान रखता है। इसका मतलब कह दो तो इसका मतलब यह है कि कोई भी माध्धन जो हम जानते हैं अगर इसे हम यहाँ नीचे ले यह माध्धन जो हम जानते हैं और यह वायु वायू में क्योंकि वायू में वायू का अपवतनांग एक है तो इसका अपवतनांग ज्यादा है अर्थाच यह एक सधन माध्यम है यह एक सधन माध्यम है और वायू एक विरल माध्यम है वायू का हम अपवतनांग एक मानगे इसको बना रहे है तो कताश की चाल जब ही इस सद्धन माद्धम में आएगी, तो वो अभिलंब की ओर मुर जाएगी हूँ इसको जाना ऐसे चाहिए था, तो ये सद्धन माद्धम यह बतला रहा है, कि प्रकाश जब भी इसके अंदर आएगा तो उसकी चाल जितनी विरल माध्यम में थी उससे कम हो जाएगे अर्थात वाल्यू में अगर हम प्रताश की चाल को 3 गुना 10 पे पावर 8 मीटर पर सेकंड माने जिसको सी से भी लिखते हैं तो यह जो भी होगा भी अर्थात सधन माध्यम में प्रताश की चाल होगी वो इस सी से कम होगी हमेशा सी से कम होगी क्यों क्योंकि इसका वर्तनान्त जादा है तो सधन माध्यम में आते हैं इसकी चाल कम हो जाएगी और यही कारण है कि प्रताश अब लंड की ओर मुर जाते हैं, कब जब वो विरल माध्यम से सधन माध्या है। तो ये थी दोस्तों प्रताश के अपवर्थन की मुलभूत बाते हैं, आईए, अब मैं आप से एक प्रश्न पूछता हूं। जब मचली मार को मचली अपने वास्तविक स्थिकी से उपर दिखाई देती है, अथाथ नजदीक दिखाई देती है जल की सतह के, तो अगर मचली भी इस मचली मार को देख रही होगी, तो उसे क्या मचली मार नजदीक दिखाई देगा या जल की सतह से दूर दिखाई देगा मैं आपको इसका जवाब दिये देता हूँ कि मचली को यह मचली मार जल की सतह से दूर दिखाई देगा और धात अपनी वास्तविक स्थिती के ऊपर दिखाई देगा आप इस पर थवरा सोचें और अब वर्तन के नियमों का उप्योग करके